Hello and welcome friends, this is ampachouri and you are watching Masters in Ethical Hacking YouTube channel. तो आज हम जानने वाले हैं वेबसाइट पेन टेस्टिंग के लिए एक ऑल इन वन टूल के बारे में, जिसकी मदद से एक वेबसाइट से रिलेटेड ज़रूरी जो टेस्ट हैं वो हम कर पाएंगे। तो वेबसाइट की पेनिट्रेशन टेस्टिंग, कई बार मेरे पास क्वेश्चंस आते हैं कि अगर हम ये सारी चीज़ें सीख भी लें तो इनका मतलब कहाँ यूज़ करना है। अगर हम किसी भी कंपनी को ज्वाइन करें और किसी भी नेटवर्क को सिक्योर करना हो तो हम कैसे कैसे शुरुआत करेंगे। तो Friends, आपके कुछ सवालों का आंसर इस वीडियो में हो सकता है, क्योंकि सबसे पहले एक वेबसाइट को सिक्योर करना, उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करना, उन सब के अकॉर्डिंग ये tool काफ़ी हेल्पफुल होगा। उम्मीद करता हूँ ये आपको पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इन सब के अलावा जो कोर्स है जिसके बारे में हम काफ़ी टाइम से बहुत सारे लोग वेटिंग में कर रहे हैं, उसका थोड़ा सा लेट है, उसके लिए मैं पहले ही बोल देता हूँ, क्योंकि कुछ चीज़ों को बनने में, टेस्टिंग वेरीफाई होने में थोड़ा टाइम लगता है, तो इसीलिए सितंबर के एंड तक वो कोर्स आ पाएगा। बट आज का जो वीडियो है उसकी तरफ हम आगे बढ़ते हैं। तो अगर आप latest न्यूज़ के बारे में जानना चाहते हैं तो मॉर्निंग का वीडियोज़ आप देखें, और प्रैक्टिकली ये सारी चीज़ें देखना चाहते हैं तो इवनिंग का वीडियो देखें। तो आज इवनिंग के वीडियो में हम यही सारी कुछ खास चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे जो चलाने जा रहा हूँ वो एक tool है जिसका नाम है साइट ब्रोकर, और इस tool के बारे में आप यहाँ पढ़ भी सकते हैं। यहाँ क्लियर लिख रहा है, क्लियर लिखा हुआ है, a cross platform Python based utility for information gathering and penetration automation. Penetration testing और ऑटोमेशन के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले लाइकवाइज अदर टूल्स हम इसका इस्तेमाल करेंगे। हम कर लेते हैं इसमें गिट क्लोन, और जो एड्रेस कॉपी किया है उसे मैं कर देता हूँ पेस्ट एंड एंटर। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने पहले से उसे कर रखा है। अगर आपने पहले से इंस्टॉल नहीं किया हुआ है तो ये इस तरह का मैसेज नहीं दिखाएगा। एल एस कर लेते हैं दोबारा से। अब उस, वो जो फोल्डर हमारे पास आया है उस फोल्डर के अंदर हम थोड़ा वर्क करते हैं। तो let us सी, अगर ये जो साइट ब्रोकर वाली फाइल है ये अगर आपको एग्जीक्यूटिबल मोड में ना मिले तो आप यहाँ एक कमांड देख सकते हैं, chmod plus x and the name of जो भी फाइल है वो सारी चीज़ें। तो हमें यहाँ पे करना है chmod plus x और जो पाइथन की फाइल है उसका नाम। तो इस तरह से ये फाइल एग्जीक्यूटिबल फाइल में कन्वर्ट हो जाएगी। इन सब के बाद जैसे ही आप ये कर लेते हैं उसके बाद आपको इंस्टॉल करना है pip install। जैसे ही आप ये करेंगे pip install and we are putting requirements requirements dot txt। तो ये फाइल आपको रन अप करनी है, क्योंकि जितनी भी रिक्वायरमेंट्स और इससे रन अप करने के लिए जो भी ज़रूरी चीज़ें होंगी वो इसमें इंस्टॉल हो जाएंगी। तो हालांकि मैंने ये पहले कर रखा है pip install, इसीलिए दोबारा से एरर आपको शो कर सकता है, बाकी प्रोसीजर सेम ही है। अब हम इसे रन करके कुछ टूल्स के बारे में वर्क कर लेते हैं। तो मैंने स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को इसलिए बताया ताकि अगर आप फर्स्ट टाइम इसे इंस्टॉल कर रहे हैं तो किसी तरह की दिक्कतें ना आए। तो मैंने यहाँ लिखा let us put the name of this, ये जो नाम है ये हम यहाँ पे करेंगे कॉपी, या फिर आप चाहें तो डायरेक्टली इसे राइट भी कर सकते हैं।
ओके Friends, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं नाम, पहले थोड़ी प्रॉब्लम आ गई थी तो कर देते हैं साइट ब्रोकर डॉट पाई। ये जो tool है ये रन अप हो जाएगा। अब इसमें जो बेटर चीज़ मेरे को लगी, अगर आपके पास कोई वेबसाइट नहीं है टेस्ट करने के लिए तो ये यहाँ पे एग्जाम्पल इसने दे रखे हैं, यानी कि that is hack this site dot O R G और हैक डॉट मी, इन दोनों साइट्स का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं आपको बताऊंगा कैसे हमें करना है। तो I am writing W W dot और मैंने यहाँ लिख दिया hack this site dot O R G. ये टेस्टिंग पर्पज़ के लिए आप इन साइट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, हैकमी का भी कर सकते हैं अगर आपकी खुद की वेबसाइट नहीं है तो। अब आप एक एक करके देखिए क्या क्या वर्क यहाँ पे कर सकते हैं। आप यहाँ देखिए क्लाउडफ्लेयर चेक कर सकते हैं, बाईपास कर सकते हैं, वेबसाइट क्रॉलर्स हैं, reverse IP information gathering, name server, website speed, subdomain scanner, cell finder, admin panel finder and grab banners and the all things अगर आपको एक साथ करनी है तो आप इन सारे टूल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि हमें क्लाउडफ्लेयर चेक करना है तो वन बाय वन हम कर लेते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे checking for Cloudflare in H T T P hack this site dot O R G, ये चेक कर रहा है, ये आपको शो कर रहा है थैंक्स फॉर यूजिंग डी, और अभी ये आपको शो कर रहा है कि ये क्लाउडफ्लेयर यूज़ नहीं करता। ओके, अब हम दूसरी कोई कमांड है उसे ट्राई कर लेते हैं। मैंने दोबारा लिखा hack this site dot O R G, कोई भी साइट अगर करती होगी तो वो आपको इन्फॉर्मेशन देगा। नंबर टू, हम वेबसाइट क्रॉलर्स यूज़ कर रहे हैं। क्रॉलर्स Friends मैं आपको बता देता हूँ, वेबसाइट क्रॉलर्स मतलब वो सारी इन्फॉर्मेशंस आपको मिलेंगी आ, जो कि एक सर्च इंजन क्रॉल करता है। फॉर एग्जांपल वेबसाइट के अंदर मेन मेन चीज़ें क्या हैं उन्हें आपको दिखाएगा। अगर आप गूगल बेस करना चाहते हैं तो वन, बिंग बेस करना चाहते हैं तो टू, और मैनुअल करना चाहते हैं तो थ्री कर सकते हैं, या फिर सबको यूज़ करना है तो फोर इस्तेमाल कर सकते हैं। क्रॉलर्स मतलब वो सारे टैग होते हैं। मान लीजिए अगर आप आ, कोई भी टैग हो गया, एथिकल हैकिंग अपने आप में एक टैग है, ऐसे ही वेबसाइट्स की कुछ खास कंटेंट्स होते हैं जिन्हें क्रॉलर पकड़ के लाता है। जो सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन होता है उसमें इनका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है ताकि आपकी जो वेबसाइट है top पे दिखाई दे। तो इस वेबसाइट से रिलेटेड क्रॉलिंग्स अगर आप करना चाहते हैं तो आप यहाँ दे सकते हैं। इसलिए पेन टेस्टिंग का मुझे बहुत बेहतरीन tool लगा। अगर गूगल बिंग सबका करना है तो आप यहाँ पे फोर भी लिख सकते हैं। तो मैं वन प्लेस कर रहा हूँ यहाँ पे। अब आप ये देखेंगे गूगल के जरिए जो क्रॉलिंग के इसके कंटेंट हैं उन सबको क्रॉल करके ये आपको रिजल्ट दिखाना शुरू कर देगा। तो इसमें थोड़ा सा टाइमिंग लग सकता है because it will take a little bit time, ये नेट की स्पीड पे भी डिपेंड करता है। तो आप Friends यहाँ देख सकते हैं, आप देखिए paste dot hack this site dot O R G है, इसके बाद यहाँ आर्टिकल्स हैं, रीड, यूजर्स, व्यू, मतलब जो जो इन्फॉर्मेशन, जिन इन्फॉर्मेशन के जरिए ये जो वेबसाइट है top पे आती है वो सारी इन्फॉर्मेशंस यहाँ आपको आसानी से मिल जाएंगी। क्रॉलर्स, क्रॉलिंग्स वाली जो चीज़ें हैं कि वो कौन कौन सी हैं वो आप यहाँ देख सकते हैं। तो चलिए ये हमारा सेकंड स्टेप हो गया। अब हम वर्क करेंगे थर्ड स्टेप पे। तो एक एक करके मैं आपको बता देता हूँ किस तरह से ये चीज़ें काम करती हैं। एंड लेट बी चेक, ऐसे बंद कर देता हूँ, ज़्यादा टाइमिंग लगेगा अदरवाइज।
तो again we are using this and the name of the site W W dot and अब की बार मैं यूज़ कर रहा हूँ हैक डॉट मी को एंड एंटर कर देता हूँ। आप देखिए एडमिन पैनल फाइंड करना है तो आप कर सकते हैं। वेबसाइट की स्पीड चेक करनी है, सब डोमेन स्कैनर्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं किसी भी वेबसाइट को टेस्ट करने के लिए कि उससे रिलेटेड जो सब डोमेन्स हैं। कई बार ऐसा होता है ना कि कोई सब डोमेन्स आप नाम से समझ सकते हैं कि डोमेन्स के जो सब डोमेन्स होते हैं जिनकी मदद से आप उसे चलाते हैं। फॉर एग्जांपल एफटीपी उसी वेबसाइट का पार्ट होगा, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। तो इस तरह के सब डोमेन्स है, कई बार अगर आप उन्हें यूज़ नहीं कर रहे हैं और भूल चुके हैं तो उस सिचुएशन में जो सब डोमेन स्कैनर्स होते हैं इनसे आप पता लगा सकते हैं कि भाई इस वेबसाइट के सब डोमेन कौन से हैं। अगर आप यूजलेस है कोई तो उसे पूरी तरह से हटा भी सकते हैं। तो सब डोमेन स्कैन कर सकते हैं, एडमिन पैनल फाइंड कर सकते हैं। बैनर ग्रैबिंग होता है कि वेबसाइट के अंदर कौन से सर्वर का इस्तेमाल किया हुआ है। तो चलिए पहले मैं अब बैनर ग्रैबिंग आपको दिखा देता हूँ। तो ग्रैबिंग ऑफ द बैनर ये आपको शो कर रहा है एंड लेट अस सी। तो आप यहाँ देख सकते हैं कितनी सारी इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ पे मिल चुकी है। बैनर्स के रिगार्डिंग हमें क्या-क्या चीज़ें मिली हैं वो आप यहाँ पढ़ सकते हैं। सर्वर आप देखिए माइक्रोसॉफ्ट आईआईएस का सर्वर इसमें इस्तेमाल किया गया है और इन सब के अलावा date, time, transport, X frame options, ये सारी इन्फॉर्मेशन आप आसानी से यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों बहुत इजी tool है इसे इस्तेमाल करना, कोई ज़्यादा मतलब इतनी बड़ी बात नहीं है कि आप इसे यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो एक वेबसाइट की इस तरह की जो एक्टिविटीज़ हैं उनसे आप पता लगा सकते हैं कि वेबसाइट में कौन-कौन सी चीज़ें हैं, कौन सा सर्वर है, क्या इन्फॉर्मेशन हाईलाइट हो रही है, क्या इन्फॉर्मेशन हाईलाइट नहीं हो रही है, एडमिन पैनल कहाँ पे आ रहा है या क्रॉलर्स, क्रॉलिंग्स में कौन-कौन सी चीज़ों का वो इस्तेमाल कर रहा है। तो that one is just amazing tool जो कि पेनिट्रेशन टेस्टिंग के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, अब पेनिट्रेशन टेस्टिंग में आपको इन्फॉर्मेशन वगैरह वो सारी चीज़ें तो मिल चुकी हैं, लेकिन उनसे बचने के जो तरीके हैं वो हम आगे के वीडियोस में आपको बताएंगे, क्योंकि वीडियो थोड़ा यार बड़ा हो सकता है। तो तब तक के लिए अगर आप चाहते हैं ऐसी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे तो आप देखते रहिए YouTube channel masters in ethical hacking. And अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर कमेंट भी कर सकते हैं। Thank you friends, good bye.